Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे बात करने जहाँ पे अगले पॉइंट के बारे में। सी मेंबर्स पार्ट वन बन चुका होगा, नहीं देखा है जाके जरूर देखेगा। और मैंने सैटरडे और फ्राइडे को कुछ वीडियोस बनाए थे अदानी ग्रुप के बारे में, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स है लेकिन वीडियो नहीं देखते, सुनते नहीं है। मेरा भाई सुन लीजिए। व्हाट्सएप के मेंबर्स में उनको भी बोलना चाहूँगा, मेंबर्स हमारे तेरह सौ मेंबर्स है व्हाट्सएप के, हर एक को इंडिविजुअल आंसर नहीं दे सकता, ठीक है। तो एक बार ट्राई करना, सुनना, समझने की कोशिश ज़रूर करना, ठीक है। कि आपका शॉर्ट टर्म का व्यू है, लॉन्ग टर्म का व्यू, एक बार ज़रूर समझना। और दूसरे भी वीडियोस रखे कि अदानी ग्रुप जैसे स्टॉक कौन से तीन बेस्ट हो सकते हैं, इसके अलावा तीन दूसरे बेस्ट स्टॉक कौन से हैं जहां पे बड़े प्लेयर्स खरीदारी कर रहे हैं, तो जाके वीडियो ज़रूर देखिए, इंपॉर्टेंट वीडियोस हो जाते हैं। अब यहाँ पे बात करने जाए पे अगले पॉइंट के बारे में। अब मैं बस ध्यान से सुनना, जो रिटेल निवेशक है, जो हमारी बात सुनना जानते हैं, ठीक है, समझना जानते हैं, वो ध्यान से सुनना काम आ सकता है। बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स की थी कि सर अभी लग रहा है मार्केट स्टेबल हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे भी किसी ने पूछा था कि मार्केट स्टेबल हो चुका है। देखो मेंबर्स, मैं डेफिनेटली आपको बोल रहा था कि मार्केट यहाँ से स्टेबल होना स्टार्ट हो सकता है, लेकिन अभी आपको ये दिखाई दे रहा है कि मार्केट रिकवरी करना स्टार्ट हो चुका है फ्रॉम 15,800 टू 17,600, यानी कि 2000 पॉइंट की रैली ऑलरेडी ये कर चुका है। तो आपको तो ये एटलीस्ट दिखाई दे रहा है कि मार्केट अभी 12,000, 11,000, 10,000 नहीं जाएगा, एटलीस्ट कुछ नई नई बड़ी न्यूज़ नहीं आती तब तक तो नहीं जाएगा, ठीक है। तो मार्केट तो रिकवर कर चुका है। अब अगर मान लो छोटा मोटा डीप आता है तो आप क्वालिटी स्टॉक्स में ऐड करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो शॉर्ट एंड स्वीट में ये समझ लीजिए कि मार्केट एक रिकवरी मोड पे आ चुका है, जो फॉलिंग मोड था वो खत्म हो चुका है और एक रिकवरी मोड पे आ चुका है। छोटी मोटी डिप में आप खरीदारी करना स्टार्ट कर सकते हैं। ये लॉजिक क्लियर? ओके, अगली बात हो जाती है, देखो एफआई की खरीदारी फीस से है, पहले ही समझा दिया था आप लोगों को कि एफआई हमेशा ऐसे खरीदारी नहीं करते, खरीदारी करते हैं बिकवाली, खरीदारी बिकवाली, खरीदारी बिकवाली, ठीक है। वो आपको मोड ये क्लियर दिखाई दे रहा है। अब मैं बस ध्यान से सुना, कुछ आज इंपॉर्टेंट न्यूज हो जाती है जो आपको मैं समझाना चाहूंगा। अभी करंट वीक के अंदर फेड रेट हाइक हो सकता है, माना ये जा रहा है कि हाफ बेसिस पॉइंट का रेट हाइक होता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। अभी ये एक्सपेक्टेशन से, अगर इसके अलावा कुछ होता है अलग सा, ठीक है, तो डेफिनेटली मार्केट में वॉलेटिलिटी आ सकती है। अभी ये पॉइंट ध्यान में रख के मार्केट ट्रेड कर सकता है और इंडियन शेयर मार्केट ऊपर नीचे रह सकता है, समझ रहे हो। तो ये इसको फोकस जरूर करना कि फेड रेट हाइक कितना कर सकता है।
अगली पॉइंट, अब दोस्तों ध्यान से सुनना, अभी माना ये जा रहा है कि जो ऑयल प्राइसेस इंक्रीज होते हुए दिखाई दिए, इसकी वजह से इनका जो रेवेन्यू है RELIANCE और ओएनजीसी का, वो करीब यहाँ पे राइज हो सकता है तीन बिलियन डॉलर, ठीक है, और यहाँ पे point fifteen billion dollar, okay. तो इसकी वजह से डेफिनेटली RELIANCE में यहाँ पे एक रेवेन्यू में इंपैक्ट आ सकता है पॉजिटिव साइड पे। लेकिन अगर हम लोग बात करने जाए सर चार्ट में क्या दिखाई दे रहा है, RELIANCE को क्या खरीदना चाहिए, तो मैंने आपको पहले ही बोला था कि 200 डेमा है, वहां पे खरीद लो, 2 से 3 महीने का टाइम फ्रेम रखो। 2300 का स्टॉक 2600 पे चला गया, गया कि नहीं गया? तो ये पॉइंट आपको समझना है, जो बोला है वो देखना है आपको। ओके, अगर मुझसे पूछे तो अभी भी पॉजिटिव है, लेकिन मैं अभी बल्क में आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, हाफ क्वांटिटी लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते ले सकते हैं। पॉजिटिव है, जैसे ये 2700 को क्रॉस करेगा, 2800 को क्रॉस करेगा, 3200 तक के टारगेट हो सकते हैं। RELIANCE को फोकस करना, ये मेरे हिसाब से पॉजिटिव रिटर्न बहुत जल्द देखे जा सकते हैं, एक नया हाई, ऑल टाइम हाई जरूर लगा सकता है मार्केट में। क्लियर? अगली बात हो जाती है, अब मैं बस ध्यान से सुनना, कुछ न्यूज़ है रिलेटेड टू पावर स्टॉक्स, जिसमें टाटा पावर आ जाता है, अदानी पावर और दूसरे पावर स्टॉक्स आ जाते हैं। सबसे पहले आपको फोकस करना है कि पावर डिमांड इंक्रीज होती हुई दिखाई दी है APRIL मंथ के अंदर ईयर टू ईयर बेसिस पे। तो लास्ट ईयर में जो पावर के कंजप्शन था, ठीक है, 132 का था अप्रोक्सीमेटली, और अभी 198 का है, तो काफी बड़ा जंप होता हुआ दिखाई दिया है, आप डेफिनेटली देख सकते हैं। इसकी वजह से ध्यान में क्या रखना है, इनका रेवेन्यू बढ़ सकता है कंपनी उसका, ठीक है। तो अगर कंपनी का रेवेन्यू बढ़ेगा तो स्टॉक की प्राइस ऊपर जा सकती है। बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर आ, कौन सा स्टॉक लेना चाहिए पावर स्टॉक में, तो मैं अदानी पावर तो पहले ही बोला था, अभी टाटा पावर भी बोल रहा हूँ। इसका मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि कौन से टाटा के स्टॉक्स अभी बाई करने चाहिए, जिसमें टाटा पावर होगा, टाटा मोटर्स होगा, टाटा कंज्यूमर, टाटा कॉफी, बहुत सारे स्टॉक्स हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। मैं भी शायद ये वीडियो आ भी चुका होगा, समझ रहे हो। तो फोकस जरूर करना, हमारे वीडियो जरूर देखना, आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा कि करंट ईयर के अंदर कौन सा आपको प्रॉफिट दे सकता है। ये क्लियर? और मैं बस हमारी चैनल समझ में आ रही, पसंद आ रही है तो चैनल को जरूर लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो को जरूर शेयर करना। अब देखो मेंबर्स, मुझसे पूछे तो टाटा पावर को स्पेशली फोकस करना, ये ब्रेकआउट के नज़दीक पहुंच चुका है। अगर 254 के ऊपर जाता है स्टॉक 300 बहुत जल्द लगा सकता है। अगर 254 के ऊपर क्लोजिंग देगा, कंफर्मेशन हो जाएगा, स्टॉक फॉल करने वाला नहीं है, ठीक है। तो लेवल फोकस करना है 254 का। 254 क्रॉस होते ही इसके ऊपर क्लोजिंग देते ही स्टॉक में बहुत जल्द एक बड़ी रिकवरी आएगी, 300 तक ये स्टॉक जा सकता है। अगर मुझसे पूछे, अगर आपके पास ये स्टॉक है, होल्ड करना, कोई पैनिक मत करना, ये स्टॉक में शायद बड़ी रिकवरी, बड़ा प्रॉफिट आ सकता है, ओके। और ऑफकोर्स अदानी पावर का मैं तो बहुत बार बता चुका हूँ वीडियो के अलग से।
अब मेंबर्स बात आ जाती है चाइना की तरफ से। देखो मेंबर्स, चाइना के अंदर कोविड केसेस बढ़ना स्टार्ट हो चुके हैं। जैसे कि मैंने पार्ट वन में कवर किया था कि इनके जो अभी कोविड केसेस है वो अब तक की दो साल के सबसे हाईएस्ट है, ठीक है। तो जो मार्केट में नेगेटिव इंपैक्ट करेगा वो अभी कोविड केसेस हो सकते हैं। हालांकि अभी इतना ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं होगा। अगर मान लो लॉकडाउन जैसा कुछ हाल होता है फिर से, तो शायद थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। तब तक के लिए मेरे हिसाब से कुछ यहाँ पे इंडियन मार्केट में अभी तक नहीं होगा, ठीक है। लेकिन यस, ये डेफिनेटली वरी की बात जरूर हो जाती है कि चाइना में फिर से दो साल के बाद कोविड केसेस है। अब मेंबर्स ध्यान से सुनना, बहुत सारी IT companies, ठीक है, जहां पे इनका रशिया में सर्विसेज है, ठीक है, वो शिफ्ट करना स्टार्ट कर दिया है INFOSYS ने, दूसरी IT firms ने, ठीक है। तो डेफिनेटली एक यहाँ पे प्रेशर होता हुआ दिखाई दे सकता है स्टॉक की प्राइस पे। ओके, तो मुझसे पूछे सर INFOSYS में क्या करना चाहिए, एक बार स्टॉक की प्राइस देख लेते हैं। देखो स्टॉक हायर लेवल पे सस्टेन करता हुआ दिखाई दिया, अभी तो नेगेटिव सिनेरियो तो कोई भी नहीं दिखाई दे रहा, वॉल्यूम्स पॉजिटिव है, रिजल्ट नज़दीक है, पॉसिबल रिजल्ट के बाद एक शायद एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कर सकता है। तो अभी के लिए वेट एंड वॉच कर लीजिए, स्टॉक में फ्रेश खरीदारी करनी है या बिकवाली करनी है तो वेट एंड वॉच कर लीजिए। अगर थोड़ा रिस्की आपको लग रहा है मेंबर्स सुनना, थोड़ा रिस्की लग रहा है, ठीक है, तो एग्जिट डेफिनेटली कर सकते हैं। रिजल्ट के बाद ऐसा हो तो एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि मान लो रिजल्ट के बाद फॉल कर गया, ठीक है, तो नीचे के लेवल से ले सकते हैं। लेकिन, लेकिन मान लो रिजल्ट के बाद ऊपर गया तो आपको एक सिक्योरिटी तो मिल जाएगी ना कि आपने एटलीस्ट एक सेफ साइड का ट्रेड करने की कोशिश की, ठीक है। तो सेफ ट्रेड करने के लिए आप ऐसा हो तो, अ, रिजल्ट के बाद फ्रेश बाई कर सकते हैं, और ऐसा हो तो थोड़ा, अ, पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग भी शॉर्ट टर्म के लिए कर सकते हैं INFOSYS के अंदर। लेकिन अभी ऑन चार्ट्स स्टॉक पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो मेंबर्स ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज़ की वजह से कल पॉजिटिव रह सकते हैं मार्केट में। ओके, अब फटाफट कुछ व्यूअर्स के, अ, कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन ले लेते हैं। सर POLYPLEX के अंदर क्या करना चाहिए, सर आर एन बिन डेनिम्स में क्या करना चाहिए? तो पहले एक काम कर लेते हैं, आर एन डेनिम्स में ले लेते हैं, ठीक है। जो हमारा छोटू स्टॉक था आर एन डेनिम्स, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते एक बार। अब मैं बस एक बात ध्यान में क्या रखनी है, स्टॉक अभी ऊपर के लेवल पे सस्टेन नहीं कर पा रहा है, थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ जा रही है, कॉस्ट टू कॉस्ट है, प्रॉफिट है, बल्क में है, एग्जिट कर सकते हैं स्टॉक के अंदर से, ठीक है। चांसेस है यहाँ से कुछ प्रॉफिट बुकिंग आ सकते हैं, स्टॉक थोड़ा नीचे जा सकता है। ओके, तो अगर कोई पूछे, मुझसे पूछे कि सर कॉस्ट टू कॉस्ट है या तो, अ, थोड़ा सा प्रॉफिट है, माइनर सा लॉस है लेकिन बल्क में है, तो मैं एग्जिट करने का सोच आपको सजेस्ट करूंगा। ओके, थोड़ा वेट कर लीजिए, जैसे स्टेबल होगा फिर ऊपर जाएगा, फिर अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। अभी स्टॉक में थोड़ा एक प्रेशर आ रहा है नाइन्टी टू रुपीज़ की प्राइस पे, समझ रहे हो? तो शॉर्ट टर्म के लिए बल्क में है डेफिनेटली प्रॉफिट बुक। अगर वेरी स्मॉल क्वांटिटी है, एकदम छोटी क्वांटिटी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। ठीक है, बात करनी जाए POLYPLEX के बारे में। देखो मेंबर्स, POLYPLEX रिजल्ट के बाद फॉल किया था, लेकिन अभी ऑल टाइम नया हाई बना रहा है। ये कुछ न्यूज़ तो पॉजिटिव ज़रूर है, लेकिन मुझसे पूछे तो सर क्या करना चाहिए? देखो मेंबर्स, अगर आपके पास है, मैं आपको प्रॉफिट बुक करने का सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि स्टॉक में काफ़ी वॉल्यूम्स आना स्टार्ट हो चुके हैं। यस, कुछ दिन के लिए, एक दो दिन के लिए प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो शॉर्ट टर्म का व्यू है, पाँच दिन का व्यू है, प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा व्यू है तो मैं इसमें प्रॉफिट बुकिंग करने का सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि एक बेस्ट डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, सबसे बेस्ट डिविडेंड देता है शेयर मार्केट के अंदर और प्रॉफिट भी बहुत स्ट्रांग देता है। तो ऐसे स्टॉक मार्केट में ना मिलेंगे ना होंगे। ठीक है, जितना डीप आता है वहां पे खरीदारी कर सकते हैं। तो अगर आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी ही है तो मैक्स टू मैक्स मैं आपको थर्टी परसेंट बोलूंगा, अगर ना करें तो सबसे ज़्यादा बेटर हो जाता है। ये समझ गए? ओके, मुझसे पूछे सर फ्रेश बाई करूँ क्या? तो स्मॉल क्वांटिटी के अंदर डेफिनेटली फ्रेश बाई कर सकते हैं। अगर रेगुलर क्वांटिटी में बाई करना है यानी कि बल्क में, तो अठारह सौ के आसपास आता है या दो हज़ार के आसपास आता है, रेगुलर क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं स्टॉक को। अभी यहाँ पे अगली बात हो जाती है क्रॉम्पटन ग्रीव्स की। ठीक है, यहाँ पे एक बार क्रॉम्पटन ग्रीव्स का चार्ट देख लेते हैं, लेकिन POLYPLEX अभी होल्ड करना चाहिए, डेफिनेटली हो जाता है। अब सी मेंबर्स, क्रॉम्पटन ग्रीव्स की बात करनी चाहिए तो स्टॉक में फॉलिंग पैटर्न तो है। ठीक है, मुझसे पूछे तो अभी एवरेज नहीं करना चाहिए, ना ही एग्जिट करना चाहिए, ना ही फ्रेश बाई करना चाहिए। इसको जितना अवॉइड करो बेटर है। ठीक है, इसको ऐड नहीं करना है ना एवरेज करना है। स्टॉक थोड़ा टाइम लेगा ऊपर आने में। ओके, मुझसे पूछे तो जब ये स्टॉक फोर हंड्रेड को क्रॉस करता है, क्लोजिंग देता है, तब आप एवरेज कर सकते हैं अगर फंसे हुए हैं तो। बाकी फ्रेश करने की कोई सलाह नहीं है, अवॉइड कर सकते हैं ये स्टॉक को। ये क्लियर? अगला हो जाता है कार्बोरंडम यूनिवर्सल। किसी व्यूअर्स ने पूछा था कि सर कार्बोरंडम यूनिवर्सल में क्या करना चाहिए, यहाँ पे कुछ क्वेरीज थी। ठीक है, देखो मेंबर्स, कार्बोरंडम यूनिवर्सल में देखो अगर आपके पास है स्टॉक, ठीक है, स्टॉक में यहाँ पे एवरेज कर सकते हैं, फ्रेश बाई मत करना, अगर है तो एवरेज कर सकते हैं। दो से तीन महीने का टाइम फ्रेम रखिए, स्टॉक मुझसे पूछे तो वन थाउजेंड को रीटेस्ट करेगा। ठीक है, वहां पे आप हाफ एग्जिट कर सकते हैं और बाकी का हाफ बारह सौ पे एग्जिट कर सकते हैं। ये क्लियर? लेकिन यस, यहाँ पे एवरेज स्टॉक में जरूर कर सकते हैं कार्बोरंडम यूनिवर्सल में, लेकिन फ्रेश बाय मत करना, लेकिन टाइम फ्रेम दो से तीन महीने अप्रोक्सीमेटली रखना। ओके, और अगर पूछे सर स्टॉप लॉस क्या रखो तो सेवन हंड्रेड का स्टॉप लॉस कार्बोरंडम में रख सकते हैं।
अगला और आखिरी हो जाता है TATA ELXSI का stock. Sir Tata Elxsi fresh buy कब कर सकते हैं और क्या ये अभी और ऊपर जाएगा? किसी व्यूअर्स ने यहाँ पे पूछा था TATA ELXSI के अंदर, ठीक है। यहाँ पे एक बार TATA ELXSI ले लेते हैं। देखो यहाँ पे TATA ELXSI के अगले टारगेट क्या आ सकते हैं। तो अगर मुझसे पूछे तो TATA ELXSI में एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, वर्टिकल मूव है, ठीक है। रिजल्ट भी बहुत नज़दीक है, अगर पूछने जाए तो करंट मंथ के अंदर ये रिजल्ट है ट्वेंटी एथ ऑफ APRIL को, तो थोड़ा टाइम लेगा भी, मेरे हिसाब से साइडवेज हो सकता है, ठीक है। तो अभी के लिए अवॉइड करें, फ्रेश बाइंग नहीं किया है, रिजल्ट के बाद फ्रेश बाई कर सकते हैं। मान लो रिजल्ट कुछ नेगेटिव आ गया A B reason, A B C reason की वजह से, तो स्टॉक क्रैश भी हो सकता है ना, ठीक है। तो सेफ साइड के लिए कोई इवेंट से पहले स्टॉक को मत लो, अच्छा हो जाता है, ठीक है। इवेंट के बाद अगर आपको लगता है कि बड़ी मोमेंटम करे तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं। मुझसे पूछे तो स्टॉक तो डेफिनेटली अच्छा है, अगर स्टॉक नीचे फॉल करते तो सात हज़ार से नीचे ये स्टॉक नहीं जाएगा, ठीक है। अभी फॉलिंग के चांसेस ज़रूर हैं, तो स्टॉक के अगर नीचे आता है तो 8200 के आसपास या 8000 के आसपास स्टॉक आ सकता है, ठीक है। लेकिन मुझसे पूछे तो यहाँ पे 7000 के आसपास स्टॉक को शायद खरीदा जा सकता है फॉर ए लॉन्ग टर्म के लिए। तो अभी वेट एंड वॉच कर लेना, रिजल्ट के बाद जो भी अगर ट्राई करना है रिजल्ट, रिजल्ट के बाद कर सकते हैं। क्लियर? होप आपको हमारा आज का वीडियो समझ में होगा, पसंद होगा। कोई क्वेरी रह जाती है डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की ज़रूर कोशिश करूंगा। और बाकी की जो स्टॉक्स है हम लोग यहाँ पे शायद नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, या तो मैं आपको इंडिविजुअली आंसर ज़रूर प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। और तब तक के लिए हमारे दूसरे वीडियोस देखिए, काफ़ी हद तक इन्फॉर्मेटिव होंगे। और अगर टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं है पूरी डिटेल प्रोवाइड की है, व्हाट्सएप मेंबरशिप कैसे लेनी है, यूपीआई से पेमेंट करके क्लाइंट जो ट्रांजैक्शन आईडी है उसका स्क्रीनशॉट हमें ईमेल कर सकते हैं, या तो हमारे लिंक से Demat अकाउंट भी ज़रूर ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कुछ भी कीजिए, या तो Demat अकाउंट ओपन कीजिए और क्लाइंट आईडी हमको मैसेज कर दीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लेंगे, या तो फिर आप एट हंड्रेड रुपीज़ की मेंबरशिप पर मंथ की ले सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।